जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके का टॉपिक डिस्कस करेंगे, जो कि है हमारा आर्टिकल 370 और जम्मू रिलेटेड से कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज हम आपके लिए लेके आए हैं। तो इस वीडियो में आर्टिकल 370 और जम्मू से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनाए गए हैं, उसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। सारे के सारे क्वेश्चन आपके लिए वन लाइनर फॉर्म में है। टॉप 50 प्लस क्वेश्चन आज हम आपके लिए लेके आए हैं। 50 से ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम के लिए आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ और मोस्टली Army के एग्ज़ाम के लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी सभी जितने भी हमारे स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्ज़ाम होते हैं उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और साथ में Army के जो हमारे एग्ज़ाम होने हैं जीडी, क्लरिकल, टेक्निकल और ट्रेडमैन या फिर नर्सिंग असिस्टेंट का, तो उसमें हमारा ये जीके का पोर्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि करंट का टॉपिक है और हाल ही में जो हमारे एग्ज़ाम हो रहे हैं Army के उसमें करंट के टॉपिक जो हैं वो बार बार पूछे जा रहे हैं। सो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो आर्टिकल 370 और जम्मू कश्मीर से कुछ क्वेश्चन है आपके लिए। सो फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, धारा 370 कब लागू किया गया था? तो धारा 370 जो है ये लागू किया गया था 26 जनवरी उन्नीस सौ सतवंजा को। तो 26 जनवरी उन्नीस सौ सतवंजा को जम्मू कश्मीर में धारा 370 को लागू किया गया था। क्वेश्चन नंबर टू है, धारा 370 हटाने की मंजूरी किसने दी? तो हाल ही में जो है वो धारा 370 हटाया गया था, तो उसकी जो मंजूरी है वो भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद कोविंद जी द्वारा जो है वो दी गई थी। नेक्स्ट वन है, धारा 370 को हटाने का प्रस्ताव किस सभा में पेश किया गया था? तो राज्यसभा में जो है वो इसको हटाने का प्रस्ताव पेश किया गया था। आपको सारे के सारे क्वेश्चन आपके लिए वन लाइनर फॉर्म में है, सो आप इजी वे में अपने जो है वो नोट्स बना सकते हैं। नेक्स्ट वन है, धारा 370 को हटाने का प्रस्ताव राज्यसभा में किसने पेश किया था? तो धारा 370 को हटाने का जो प्रस्ताव है वो राज्यसभा में पेश किया गया था केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी द्वारा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी द्वारा जो है वो इसका प्रस्ताव किया गया था। नेक्स्ट वन है, हाल ही में किस राज्य को जो है वो विशेष राज्य का दर्जा जो है वो समाप्त कर दिया गया है? तो जम्मू कश्मीर जो था वो हमारा एक विशेष राज्य था, स्पेशल था, उसका जो दर्जा है वो हाल ही में जो है वो ख़त्म कर दिया गया और इसके बाद जो है इसे राज्य से हटाकर जो है वो केंद्र शासित प्रदेश का नाम दिया गया। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर की धारा 370 से कौन सी धारा हटाई गई है? तो जम्मू कश्मीर में जो धारा 370 थी उसके साथ साथ धारा 35 ए को भी वहाँ से हटा दिया गया है। नेक्स्ट वन, जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद भी धारा 370 का कौन सा खंड लागू रहेगा? तो हाल ही में जो है जम्मू कश्मीर में धारा 370 हट गई, उसके साथ साथ धारा 35 ए को भी हटाया गया। तो इसे हटाने के बाद वहाँ सा वहाँ का 370 का कौन सा हिस्सा जो है, कौन सा पार्ट है वो लागू रहेगा? तो उसका खंड एक जो है वो लागू वहाँ पे रहेगा। नेक्स्ट वन है, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के साथ कौन सा केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया? तो जम्मू कश्मीर को जो है वो 370 और धारा 35 ए को हटाने के बाद उसे राज्य से केंद्र शासित प्रदेश में बनाया गया। तो साथ में जो है वो लद्दाख को भी केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। नाइन्थ क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होगा? तो केंद्र शासित प्रदेश जो है हमारा जम्मू कश्मीर, उसमें जो विधानसभा होगी उसका जो कार्यकाल है वो होगा हमारा पाँच वर्ष का। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बनाए जाने के बाद भारत के केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी हो जाएगी? तो यहाँ से आपसे ये नहीं पूछा है कि वर्तमान में कितने हैं, बट आपसे ये पूछा गया है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख को मिलाने पर जो है वो भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हो जाएंगे। तो जो है हमारे पहले सात थे, अब दो और मिल जाएंगे तो हमारे नौ हो जाएंगे। लेकिन एट प्रेजेंट की बात करूं तो वर्तमान में जो है हमारे आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, क्योंकि जो हमारा एक केंद्र शासित प्रदेश था दक्षिण की तरफ या साउथ की तरफ मैं बोलूँ दादर नगर हवेली, उसको मर्ज कर दिया गया है। नेक्स्ट वन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत के किस राज्य से अनुच्छेद 370 और 35 ए को ख़त्म कर दिया है? तो इजी क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर में से जो है वो 370 और 35 ए को ख़त्म कर दिया गया है। ये Army जीडी के लिए भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। अनुच्छेद 370 और 35 ए को ख़त्म करने के आ, करने वाले बिल का नाम क्या रखा गया है? तो किस बिल के अंतर्गत जो है वो आर्टिकल 370 और 35 ए को ख़त्म किया गया? तो उसका नाम था जम्मू कश्मीर पुनर्गठन बिल। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन बिल को संसद में किस दिन पेश किया गया? तो 5 अगस्त 2019 को जो है वो उसे पेश किया गया था। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन बिल को संसद में कितने आ, किसके द्वारा जो है वो पास किया गया? तो वर्तमान के जो भारत के राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद, उनके द्वारा जो है इनको जो है वो पास किया गया।
नेक्स्ट वन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था? तो आर्टिकल तीन सौ सतहत्तर के तहत जो है वो जम्मू कश्मीर हमारा एक स्पेशल या फिर विशेष राज्य का दर्जा जो है वो उसे प्रदान था। विशेष राज्य का मतलब है उसका तिरंगा, जो उसका झंडा है वो भी अलग है, बाकी राज्यों से भी वो थोड़ा सा अलग है, क्योंकि एक उसकी सबसे बड़ी विशेषता ये है कि जैसे हम हिमाचल में रहते हैं तो हिमाचल की कोई नागरिकता जो है वो शो नहीं करनी पड़ती है, क्योंकि हम जो हैं ये बोलते हैं कि हम इंडियन हैं। लेकिन जम्मू कश्मीर में जो था वो उनको दो नाम से बोला जाता था, पहला कि वो एक तो कश्मीरी हैं और दूसरा बाद में वो भारतीय जो थे वो काउंट होते थे। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर राज्य को कितने केंद्र शासित प्रदेश में बदल दिया गया है? तो दो हिस्सों में जो है वो जम्मू कश्मीर को तोड़ा गया है, पहला हमारा जम्मू और कश्मीर और दूसरा हमारा लद्दाख। नेक्स्ट वन है, संविधान का अनुच्छेद पैंतीस ए किससे संबंधित है? तो पैंतीस ए जो है ये हमारा संबंधित है जम्मू कश्मीर में स्थायी निवासी की पहचान। तो अभी मैंने आपको बताया कि जम्मू कश्मीर में एक विशेष दर्जा जो है वो लोगों को दिया गया था और वो दिया गया था पैंतीस ए के तहत, जिसमें बताया गया था कि वो एक जम्मू कश्मीर का निवासी है। नेक्स्ट वन है, भारत में अब 5 अगस्त 2019 के बाद कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं? तो हमारे 28 राज्य जो हैं वो टोटल हो गए हैं और 9 केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर को तोड़ने के बाद 5 अगस्त 2019 को हो गए हैं। मैं बार-बार आपसे यही बोल रहा हूँ, यहाँ पे वर्तमान की बात नहीं की गई है, यहाँ पे 5 अगस्त 2019 के बाद बताया गया। लेकिन अगर वर्तमान की बात करें तो हमारे 28 राज्य और साथ में केंद्र शासित प्रदेश जो वर्तमान के हैं वो हैं हमारे 8। नेक्स्ट वन है, अनुच्छेद पैंतीस ए को संविधान में कब जोड़ा गया था? तो पैंतीस ए की बात करें, अभी बताया आपको कि पैंतीस ए क्या है हमारा, जम्मू कश्मीर में स्थायी निवासी की पहचान। तो उसे जो है उस कब संविधान में जोड़ा गया था? तो 14 मई उन्नीस सौ चौरानवे को इसे संविधान में जोड़ा गया था। नेक्स्ट वन है, अनुच्छेद पैंतीस ए को संविधान में भारत के किस राष्ट्रपति द्वारा किया गया था? पैंतीस ए को जब जोड़ा था चौदह मई उन्नीस सौ चौरानवे को, तो उस टाइम के जो राष्ट्रपति थे भारत के राजेंद्र प्रसाद, उनके द्वारा इसे संविधान में जोड़ा गया था। और राजेंद्र प्रसाद जो थे ये भारत के पहले राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 और पैंतीस ए को ख़त्म करने के बाद राज्य को किस में परिवर्तित कर दिया गया है? तो अभी मैंने आपको बताया कि राज्य को जो है वो केंद्र शासित प्रदेश में तोड़ दिया गया है, इसके दो हिस्से कर दिए गए, पहला हमारा जम्मू कश्मीर और दूसरा हमारा लद्दाख। तो दोनों जो हैं वो अब हमारे केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी, तो वीडियो को आपने ज़रूर लाइक करना है, अपने फ्रेंड्स में शेयर करना है और Vijaypath Defence यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है ताकि जब भी कोई नई वीडियो हमारी आती है तो सबसे पहले नोटिफिकेशन जो है वो आपके तक पहुंच सके और आपकी तैयारी बिल्कुल एडवांस में चल सके।
साथ में आपको ये जो क्वेश्चन है वन लाइनर फॉर्म में आपको इसके नोट्स बनाने हैं ताकि आपकी जो तैयारी है वो काफ़ी अच्छी तरह से हो सके। भारत में 5 अगस्त 2019 से पहले कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश थे? तो उस टाइम के हमारे उनतीस राज्य थे जिसमें हमारा जम्मू कश्मीर शामिल था और सात हमारे केंद्र शासित प्रदेश थे। नेक्स्ट वन है, भारत के किस राज्य का अपना एक अलग संविधान और एक झंडा था? तो मैंने अभी आपको बताया था पैंतीस ए जो है वो जम्मू कश्मीर के स्थायी निवासियों की पहचान बताता है और धारा तीन सौ सत्तर के तहत जो है उनका एक अलग संविधान था, अलग झंडा था, अपने ही रूल वहाँ पे जो है वो चलते थे। तो वो ये चलते थे हमारे जम्मू और कश्मीर में। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर का संविधान किस दिन से प्रभाव में आया था? तो ये जो संविधान है ये छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ से जो है ये प्रभाव में आया था। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर के संविधान की किस धारा के अंतर्गत जम्मू कश्मीर भारत का एक अभिन्न अंग है? तो ऐसी कौन सी धारा है जिसके तहत जम्मू कश्मीर को भारत का एक अंग माना जाता था? तो वो धारा तीन के तहत जो है वो इसे एक भारत का महत्वपूर्ण अंग माना जाता था। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर की महिला किस देश के व्यक्ति के साथ विवाह करके भी अपनी नागरिकता सुरक्षित रख सकती थी? तो जम्मू कश्मीर की जो लेडीज़ थी, अगर वो पाकिस्तान के व्यक्ति से विवाह करती है तब भी उसे जो नागरिकता है वो जम्मू कश्मीर या फिर भारतीय की नागरिकता से ही उसको बताया जाता था। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर की आखिरी मुख्यमंत्री कौन थी? तो महबूबा मुफ्ती जो थी वो जम्मू कश्मीर की आखिरी मुख्यमंत्री थी। यहाँ पे आखिरी इसलिए बोला गया है क्योंकि ये जो जम्मू कश्मीर है ये उस टाइम का हमारा राज्य था, लेकिन अब वर्तमान में जो है वो हमारा एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। नेक्स्ट वन है, आर्टिकल 370 किस क्लोज के अंतर्गत आर्टिकल 370 को समाप्त किया गया है? तो ये तीन के तहत जो है इसको समाप्त किया गया है। नेक्स्ट कुछ जम्मू कश्मीर से हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और साथ में जम्मू कश्मीर के साथ जितने भी हमारे स्पर्श करते हुए राज्य हैं उनके साथ भी हमने कुछ क्वेश्चन आपके लिए बनाए हैं। तो नेक्स्ट वन है, सलाल बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो ये चेनाब नदी पर जो है वो बनाया गया है। नेक्स्ट वन है, बगलीहार बांध जो है ये भी हमारा चिनाब नदी के ऊपर बनाया गया है। नेक्स्ट वन, जम्मू कश्मीर का पाम्पोर क्षेत्र किसके लिए उत्पादन के लिए सबसे अच्छा माना जाता है? तो जम्मू कश्मीर में सबसे ज़्यादा होता है हमारा केसर और साथ में जम्मू कश्मीर का जो सेब है वो भी हमारा विश्व प्रसिद्ध है।
नेक्स्ट वन है, किस पहाड़ी पर वैष्णो देवी मंदिर है? तो आपको पता ही है कि वैष्णो देवी और अमरनाथ जो हैं ये हमारे जम्मू कश्मीर में स्थित हैं। लेकिन अगर पहाड़ी की बात करें तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, त्रिकुटा नामक पहाड़ी जो है वहाँ पे हमारा वैष्णो देवी मंदिर स्थित है। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी है? तो जम्मू कश्मीर की जो ग्रीष्मकालीन राजधानी है वो है हमारी श्रीनगर। जैसे हिमाचल की दो राजधानियां हैं, शिमला और धर्मशाला, उसी तरह जम्मू कश्मीर की भी दो राजधानियां थी, पहली कश्मीर और दूसरी श्री सॉरी पहली श्रीनगर और दूसरी कश्मीर। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर के राजकीय वृक्ष के रूप में किसे मान्यता दी गई है? तो राजकीय वृक्ष जो था उसका वो था हमारा चिनार। नेक्स्ट बात करते हैं जम्मू कश्मीर के राजकीय पक्षी की, तो वो था हमारा काली गर्दन वाला क्रेन। तो ये एक पक्षी है जिसे जम्मू का राष्ट्रीय पक्षी जो है वो घोषित किया गया था। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर में लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र की कुल संख्या कितनी है? तो लोकसभा निर्वाचन के कुल क्षेत्र जो हैं वो टोटल छः हैं जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट वन, राजकीय पशु की बात करते हैं। जम्मू कश्मीर का जो राष्ट्रीय पशु है उसका नाम है कश्मीर स्टेग, या फिर जिसको हंगूल के नाम से भी हम जानते हैं। नेक्स्ट वन, जम्मू कश्मीर के राजकीय फूल में किसे मान्यता दी गई है? तो लोटस को जो है वो जम्मू कश्मीर का राजकीय फूल जो है वो माना जाता है। नेक्स्ट वन, 26 अक्टूबर को महाराजा हरि सिंह ने कौन से सन में विलय के दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए थे? तो उन्नीस में जो है 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है वो इसके दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए गए थे। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर में भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान जो है वो हमारा जम्मू कश्मीर में पड़ता है। नेक्स्ट वन है, अनुच्छेद 370 निर्धारित करता है कि रक्षा विदेश मंत्रालय को छोड़कर बाकी सभी कानूनों को लागू करने के लिए भारतीय संसद को राज्य सरकार की सहमति लेना ज़रूरी है। तो ये जो है ये संचार और वित्त मंत्रालय के अंतर्गत जो है ये आता है। नेक्स्ट वन है, श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Army जीडी के एग्जाम के लिए। सो श्रीनगर जो है ये हमारा झेलम नदी में स्थित है और झेलम नदी जो है ये जम्मू कश्मीर के शेषनाग झील से जो है वो निकलती है। नेक्स्ट वन, क्षेत्रफल के हिसाब से जम्मू कश्मीर का स्थान पूरे भारत में कौन से नंबर पर है? तो क्षेत्रफल के एरिया के हिसाब से जो है ये पाँचवें स्थान पे जो है वो पूरे भारत में आता है। नेक्स्ट वन, जम्मू कश्मीर की आधिकारिक भाषा क्या है? तो उर्दू जो है ये जम्मू कश्मीर की आधिकारिक भाषा है। नेक्स्ट वन, राष्ट्रपति शासन को दो सदनों की मंजूरी के बाद हर छः महीने में बढ़ाया जा सकता है, बट अधिकतम कितने टाइम के लिए जो है उसको वो बढ़ाया जाता है? तो तीन साल के लिए अधिकतम जो है वो उसको बढ़ाया जा सकता है। नेक्स्ट वन है, जम्मू कश्मीर के संविधान में कितनी क्षेत्रीय भाषाओं का उल्लेख किया गया है? तो जम्मू कश्मीर के संविधान में जो है वो टोटल अभी तक आठ क्षेत्रीय भाषाओं का उल्लेख किया गया है, जिसमें मुख्य रूप से डोगरी जो है वो जम्मू कश्मीर की एक प्रमुख भाषा है। नेक्स्ट वन, जम्मू कश्मीर के संविधान में कितने भाग हैं? तो टोटल तेरह भाग जो हैं ये जम्मू कश्मीर के संविधान में हैं। नेक्स्ट वन, जम्मू कश्मीर का संविधान का एक लिखित दस्तावेज है, तो इसे जो है वो अनुच्छेद एक सौ अठवंजा के तहत जो है वो एक लिखित दस्तावेज बताया गया है। नेक्स्ट वन, जम्मू कश्मीर के संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो अनुसूचियों की बात करें तो जम्मू कश्मीर के संविधान में टोटल सात अनुसूचियां बताई गई हैं। नेक्स्ट वन, पचासवां क्वेश्चन है हमारा, जम्मू कश्मीर जिसका एक पृथक संविधान है उसके संविधान के तहत राष्ट्रपति शासन से पहले छः माह का राज्यपाल शासन अनिवार्य है। तो अनुच्छेद बानवे के तहत जो है ये इसे छः माह का राज्यपाल शासन घोषित किया गया है। नेक्स्ट वन, जम्मू कश्मीर का संविधान किस वर्ष अधिनियम किया गया था? तो 1956 में जो है वो पहली बार इसे अधिनियम किया गया था और उसके बाद इसे 2019 में जो है वो इस यहाँ से धारा 370 हटाई गई। नेक्स्ट वन, जम्मू कश्मीर की तीन डिवीज़नों में शामिल जम्मू कश्मीर घाटी और लद्दाख और आगे ये जिलों में विभाजित है। तो यहाँ पे जो है वो बाईस जिलों में ये विभाजित है, मतलब तीन डिवीज़न जो हैं वो इसमें बोली जाती हैं। पहला है हमारा जम्मू कश्मीर, दूसरा है हमारा लद्दाख और तीसरी जो हमारी डिवीज़न है उसमें ज़िले आते हैं, तो यहाँ पे हैं बाईस ज़िले। नेक्स्ट वन है लास्ट क्वेश्चन आज की इस वीडियो का, जम्मू और कश्मीर राज्य की सीमाएं दक्षिण में आ, किस राज्य के साथ लगती हैं? तो दक्षिण में जो है ये हिमाचल प्रदेश और पंजाब के साथ जो है वो हमारा जम्मू कश्मीर टच होता है। लेकिन अभी हाल में बात करें तो जम्मू कश्मीर हमारा राज्य नहीं है, वो है हमारा एक केंद्र शासित प्रदेश। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को आपने लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है। इसी प्रकार की लेटेस्ट जीके के करंट अफेयर की वीडियो भी आपको मिलती रहेगी। मोस्टली Army के एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगी। वन लाइनर फॉर्म में आपके लिए क्वेश्चन बनाए गए हैं ताकि आप इजी वे में अपने तरीके से जो है वो नोट्स बना सकें। अगर आपको इसकी पीडीएफ प्राप्त करनी है तो यहाँ पे जो आपके सामने नंबर दिया गया है ये वाला नंबर, इस नंबर के ऊपर आप जो है वो व्हाट्सएप करके जो है वो आप हमारे ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, जहां से आपको जो है इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाएगी। सो वीडियो को लाइक करें, शेयर करेंगे। आ, मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।